नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं ज्योतिष आर के, मैं हूं आपके साथ आपका संतोष संतोषी। सूर्य का महापरिवर्तन, वृषभ राशि से मिथुन राशि में सूर्य 15 जून को प्रवेश कर जाएंगे और 17 जुलाई तक यहां रहेंगे। 15 जून से 17 जुलाई तक मिथुन राशि में सूर्य का संचरण रहेगा। सूर्य जब यहां हैं मिथुन में, तो ये अपनी राशि से सिंह से एकादश में, सिंह राशि से एकादश अर्थात ग्यारहवें में है। कोई भी ग्रह अपने से एकादश जाकर के लाभ को बढ़ाता है, लाभ की अभिवृद्धि करता है। सूर्य मिथुन में प्रवेश करके क्या लाभ आपको देंगे, कितना लाभ आपको देंगे, गहराई से इसे समझने की आवश्यकता है। जाने, समझें और बेहतर करने का प्रयास करें। आइए बात कर लेते हैं मेष से लेकर मीन तक क्या रहेगा इसका प्रभाव। मेष राशि, मेष राशि के लिए पंचमेश होकर के सूर्य तृतीय भाव में आएंगे। मिथुन राशि अर्थात तृतीय भाव की राशि है। आपके जीवन में व्यक्तिगत रिश्तों के मामले में कुछ उतार चढ़ाव देंगे। ये बच्चों को लेकर कुछ खुशखबरी मिलेगी, भाग्य में अभिवृद्धि होगी, धन की चिंताओं से मुक्ति मिलेगी, अवसर बड़े मिलेंगे, शुभता बनी हुई है। वृषभ राशि, द्वितीय भाव में सूर्य का संचरण होगा। वृषभ राशि के लिए सूर्य का संचरण द्वितीय भाव में है। चतुर्थेश होकर के आएंगे, आपके लिए विशेष लाभ के अवसर बनेंगे। मकान, चल अचल संपत्ति, धन की प्राप्ति कराएंगे। दोष एक होगा कि आपके वाणी में एग्रेशन आएगा, रूखापन आएगा। कुछ पति पत्नी के बीच विवाद अचानक गहरा होगा वाणी की वजह से। मिथुन राशि आपकी ही राशि में आ रहे हैं, थर्ड हाउस के स्वामी होकर के आए हैं। भाई साहब इतनी मेहनत करवा देंगे कि पसीने छूट जाएंगे। पराक्रम बढ़ेगा, श्रम बढ़ेगा, धन के लिए थोड़ा संघर्ष ज्यादा करना पड़ेगा। झुंझलाहट और फ्रस्ट्रेशन की स्थिति बार बार पैदा होगी।
यहाँ बैठ करके सातवीं दृष्टि से पत्नी भाव को देखेंगे, पति भाव को देखेंगे तो जीवन साथी जीवन संगिनी के साथ भी थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव बन सकता है। बात कर्क राशि की कर लें तो आपकी राशि में द्वितीयेश होकर के द्वादश स्थान पर हैं। द्वितीय द्वादश का संबंध है। सबसे बड़ी चीज कि अगर आपके रिश्ते कहीं बन रहे होंगे तो उसको तोड़ देंगे, ये रिश्ता टूट जाएगा, परिस्थितियां थोड़ी प्रतिकूल होंगी, अचानक मानसिक तनाव बढ़ सकता है, इधर उधर की चीज़ों से आप परेशान हो सकते हैं, परिस्थिति प्रतिकूल हो सकती है, समस्याएं गंभीर हो सकती हैं। सोच समझ करके फैसला लेना होगा। उतार चढ़ाव आपके साथ बढ़ सकता है। चर्चा सिंह राशि की, आपकी ही राशि के स्वामी हैं, एकादश स्थान पर आए हैं। धन लाभ, नौकरी में प्रमोशन, वाहन का सुख, बच्चे का सुख, पुत्र रत्न की प्राप्ति, ये सारे फायदे सिंह राशि वालों के लिए अनोखा फायदा मिथुन राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं सूर्य, तो ये दे देंगे। नुकसान कहीं नहीं होगा। थोड़ा बहुत पंचम पर की दृष्टि पड़ेगी तो प्रेम संबंधों में उतार चढ़ाव आ सकता है, ब्रेकअप वगैरह की संभावना बन सकती है। ईगो की वजह से सूर्य अहंकार के भी कारक है। कन्या राशि, कन्या राशि वालों के लिए सूर्यदेव द्वादशेश होते हैं, दसम में रहेंगे। किसी बाहरी व्यक्ति की मदद से नौकरी में प्रमोशन, नई नौकरी की संभावना, पैतृक संपत्तियों में विवाद की स्थिति आदि संभव है। तुला राशि आपके लिए एकादशेश है, नवम स्थान पर इनकी उपस्थिति रहेगी। धन लाभ होगा, वाक सिद्धि प्राप्त होगी, धार्मिक यात्राओं से विशेष लाभ होगा। पिता के साथ कुछ मनमुटाव या पिता के स्वास्थ्य की हानि संभव है।
वृश्चिक राशि, दशमेश होकर के अष्टम में आएंगे। रोग, शोक, दुख आदि बढ़ जाएंगे। दाम्पत्य जीवन में कलह कलेश का वातावरण रहेगा। उतार चढ़ाव एकदम से अचानक आएंगे। डिहाइड्रेट हो सकते हैं, पानी ज़्यादा पिएं। मानसिक तनाव बढ़ेगा, लेकिन गुप्त धन की प्राप्ति होगी, अनअकाउंटेड मनी की प्राप्ति होगी। धनु राशि, नवम के स्वामी होकर सप्तम में आ रहे हैं। पति पत्नी भाव में आएंगे, दाम्पत्य जीवन के भाव में आएंगे। इस रिश्ते में सबसे ज्यादा कटुता, खटास की उम्मीद बढ़ जाती है। यहां बैठ करके ये आपके लग्न को देखेंगे, आपके अंदर कुछ ईगो देंगे, गुस्सा देंगे। सरकारी पक्ष से उतार चढ़ाव की स्थिति आ सकती है। मकर राशि, अष्टम के स्वामी होकर के छठे में बैठे हैं। कहने को विपरीत राजयोग है, लेकिन भाई साहब ये योग कहीं से भी ठीक नहीं है। यह कई प्रकार से कष्ट साध्य होता है। खास तौर पर ऊपरी प्रभाव, निगेटिव एनर्जी प्रभाव, मानसिक तनाव, उतार चढ़ाव, गुप्त शत्रु। हालांकि शत्रु कुछ कर नहीं पाएंगे क्योंकि सूर्य है, लेकिन फिर भी पैदा तो करेगा ही। कुंभ राशि, आपके सातवें के स्वामी होकर पंचम में बैठे हैं, तो प्रेम संबंधों में जो भी रहा है मामला उसमें विवाह की संभावना बनती है, शादी शीघ्र तय होने की संभावना बनती है, संतान का सुख मिलता है, धन का लाभ होता है, वाहन का सुख मिलता है। अंतिम राशि मीन आपके लिए छठे के स्वामी हैं और चौथे में आए हैं। एकदम से कर्ज बढ़ेगा, लोन लेने की स्थिति आएगी, वाहन बेच देंगे आप, वाहन बदलने की नौबत नहीं है अभी। कई तरह से उतार चढ़ाव, छः आठ छः चार का संबंध गलत होता है, कर्ज, रोग, शोक आदि बढ़ा देता है, ब्लड प्रेशर की स्थिति बूस्ट हो जाएगी और नुकसान हो सकता है। संभालें, अपने आप में नियंत्रण करें। उपाय के तौर पर घी से तिलक लगाना शुभ होगा। सात्विक रहें और प्रातः स्नान के बाद गायत्री मंत्र का जाप अवश्य करें। प्रिय मित्रों, आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं। फिलहाल गोरखपुर, पटना, कलकत्ता, रांची, नागपुर, रायपुर और लखनऊ में हम आपके साथ बने रहेंगे। मिलने के लिए कार्यालय के दिए गए नंबर्स पर आप व्हाट्सएप करें और अपना प्यार बनाए रखें। शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।